भगवान ही अपने लीला अनंद के लिए भक्ति रुपधारन करके इधार राम लीला में अश्वादन कर रहे हैं हुनुमान बन करके हुनुमान कौन है यह शीव जी है कि अपनोला और कोई नहीं है i said smart एंद है कि इसनों लीला में अनंद लेने के लिए नंद गराम में जब किष्णमा आये हैं बोले बबha मुझते बनेधारन करने दर्शमआनष। लीला अश्वादन करेंगे ब्रिंदा बनी लीला वही शी अलग तो रही है जर्शमुति मात घबरा रहे हैं अरे बबाब यह क्या बजटा उटा देख करके यह तो भाई हमारा बालक छोटा सा बालक यह तो घबरा जाएगा भाई पा जाएगा ए बाबा तुम क्या जो चाहि आपको क्या चाहिए भीतर मत जाओ नहीं माईया हमको ते भीतर जाना है और जर्शमुति माता भीतर प्रविश कराने के लिए एकदम बिल्कुर राजी नहीं क्यों बालक घबरा जाएगा ऐसे जटा उठा देख करके शाप लटका हुआ हुआ है बिच्छु लटका हुआ ह पाम पूजू बाबा आप भीतर मत जाओ आपको क्या चाहिए बताओ जो चाहिए आप ले जाओ क्या चाहिए बताओ नहीं हमको ते भीतर जाना है हमको तो आपका सुना है एक बच्चा हुआ है हमको तो दर्शन करना है आर जर्शमुति मायादा ने देने के लिए तैयर न बोले बबाबा बाइट गये हैं और बाट्चा करोंप बंद नहीं होता है किसी योज़ आपको इतना रोना नंहीं होता है इतना रोना कृष्ण छोटा किष्ण है जाके बाबा ऐसे बच्चा तो रोना बंद नहीं होता है आप कुछ किया है कोई गलती हो गया तो माप कर दीजिए कोई बुस्त चाहिए तो ले जाए बाबा अब शमा कर दीजिए घबड़ा गए है बोले ऊश्चा तो बंद हो जाएगा हम भुले चलो हम ठीक कर दोंगे मनत्रू के दौरां अब ठीक कर दिए चलो भाइशो अगरो ना मंद है बोले बाबा को ले गए बोले बाबा तो जब भीदर कहें है बक्त भगवान के लीला बोले बाबा को दिख आई हैए एक दम पिर डोना सुरू कर दिये हैं औरो भवा जा ऑजा जा अजा बच्च भी रोता है पिर रह ऐं रोना भंग फिर हाए लोते हैं रोना सुरू है ऑले यह यह वह तो तो अच Tibi प्ड़रॉ member तो आसेश्वर में उनके लिए स्थान मना दिया, आसेश्वर महादेव है ना, आसेश्वर, आसा को पुरण करते हैं, जो हुआ है आसेश्वर, हमारे बच्चा जब रोएगा और यह से शादू रहना अच्छा है, तंत्र मंत्र जानते हैं कोई नजल लग जाएगा, कभी को जार्फो करना है, बबाबा को बुला कर लाएंगे, बबाबा को उही रहने दो, उनके लिए रोटी उटी होई पोचाएंगे, बबाबा भजन करेंगा, अच्छा ही होगा, तो बबाबा के लिए इस्थान मना दिये हैं, आसेश्वर महादेव, यह लीला भक्त, भगवानी बक्त बनके यह लिला भी नोत करते हैं, यह अगम्य है, यह मन बुद्दी के अगम्य है, यह बिचार के अगम्य है,